हेलो नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है, पहला प्रश्न दिया गया कि वाक्यम रसात्मकम काव्यम काव्य लक्षण किसने दिया है। ऑप्शन दिया गया जगन्नाथ, विश्वनाथ, विद्याधर, मम्मट। तो जैसे ये प्रश्न आप लोगों ने देखा होगा, आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, यद्यपि दोष बिनु गुण सहित अलंकार सोलीन, कविता वनिता छवि नहीं, रस बिन तदपि प्रवीण, काव्य लक्षण किसने दिया है। खासतौर से जब हम मध्यकालीन हिंदी आलोचना की बात करते हैं और रीतिकालीन कवियों की काव्य संबंधी लक्षणों की बात करते हैं तो मिलता जुलता काव्य संबंधी लक्षण है। तो बस आपको ध्यान में रखना है कि कौन किसका है। जो क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है उस प्रश्न के लिए केशवदास, श्रीपति, चिंतामणि, कुलपति मिश्र ऑप्शन दिया गया है और पूछा जा रहा है कि ये किसने दिया हुआ है। तो इसका जो सही जवाब है क्वेश्चन नंबर दो का सही जवाब आप लोग यहाँ पर बता रहे हैं। सही जवाब इसका कि श्रीपति, श्रीपति नाम के आचार्य ने इसका ये कहा है कि यद्यपि दोष बिनु गुण सहित अलंकार सोलीन। कई बच्चों ने केशवदास के बारे में यहाँ पर टिक किया है, लेकिन वो आंसर सही नहीं है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, सगुण अलंकारान, सगुण अलंकारन सहित दोष रहित जो होई, शब्द अर्थ वारव कवित विबुध कहत सब कोई, काव्य लक्षण किसने दिया है। तो का जो सही जवाब है, सही जवाब है ऑप्शन सी। कई बच्चों ने इसका सही जवाब दिया कि चिंतामणि ने यह काव्य लक्षण दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, दोष रहित अरुगुण सहित कछुक अल्प अलंकार, शब्द अर्थ सो कवित है, ताको करो विचार, काव्य लक्षण किसने दिया है। ऑप्शन दिया गया केशवदास, श्रीपति, चिंतामणि, कुलपति मिश्र। तो इसका जो सही जवाब है क्वेश्चन नंबर चार का सही जवाब कई बच्चों ने दिया कि ऑप्शन डी है, कुलपति मिश्र का ये काव्य लक्षण है। ठीक है, तो इन पंक्तियों को आप ध्यान में रखें ताकि आगे कभी भी एग्जाम में पूछी जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पाँच है, वर्णन मनरंजन जहाँ, वर्णन मनरंजन जहाँ रीति अलौकिक होई, निपुण कर्म कवि जोजू तिहि काव्य कहत सब कोई। तो देख रहे हैं कि लगातार आचार्यों द्वारा काव्य लक्षण दिया जा रहा है। ऑप्शन दिया गया केशवदास, श्रीपति, चिंतामणि, सूरत मिश्र। ठीक है, तो यहाँ पर जो सही जवाब है इसका सूरत मिश्र इसका सही जवाब है कि वर्णन मनोरंजन जहाँ रीति अलौकिक होई, निपुण कर्म कवि जोजू तिहि काव्य कहत सब कोई। अगला प्रश्न है, शब्द जीव ते ही अर्थ मन, रसमय सुजस शरीर, चलत वह है जुग छंद गति, अलंकार गंभीर। तो लगातार आप देख रहे हैं कि कोई रस की बात कर रहा है, कोई अलंकार की बात कर रहा है, और कोई शब्द की बात कर रहा है, कोई अर्थ की बात कर रहा है, कोई दोनों की बात कर रहा है। तो उसी के आधार पर आचार्यों ने काव्य लक्षण दिया है। तो इसमें जो ऑप्शन दिया गया इस प्रश्न के लिए केशवदास, श्रीपति, देव, कुलपति मिश्र। तो आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है कि ये काव्य लक्षण दिया है देव ने। अगला प्रश्न है जो कि बहुत ही चर्चित प्रश्न है, यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुबरन सरस सुवृत भूषण बिनो न बिराजई कविता बनिता मित, काव्य लक्षण किसने दिया है? आमतौर पर परीक्षाओं में जो नीचे की पंक्ति है वो पूछ ली जाती है, और यहाँ पर तो हमने ऑप्शन में भूषण नहीं रखा है, बाकी कई परीक्षाओं में भूषण भी ऑप्शन में रहते हैं और कई बार परीक्षा में ये पूरी दोनों पंक्तियाँ पूछ ली जाती हैं। और आप लोगों ने आराम से इसका सही जवाब बता दिया कि केशवदास ने ये काव्य लक्षण दिया है कि यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुबरन सरस सुवृत भूषण बिनो न बिराजे कविता बनिता मित। अगला प्रश्न है, सगुन पदार्थ दोष बिनु पिंगल अविरुद्ध भूषण जुत कवि कर्म जो सो कवित कहीं शुद्ध। तो आप देख रहे हैं कि मिलता जुलता यहाँ पर काव्य लक्षण है, बस आप सभी को ध्यान में रखना है कि कौन किस आचार्य द्वारा दिया गया है। ऑप्शन दिया गया है सोमनाथ, भिखारी दास, चिंतामणि, कुलपति मिश्र। तो इसका सही आंसर है सोमनाथ ने इसको दिया है, जो कि बहुत कम परीक्षा में पूछा जाता है, लेकिन आप लोगों को ध्यान में रखना है कि सगुन सगुन पदार्थ दोष बिनु पिंगल अविरुद्ध भूषण जुत कवि कर्म जो सो कवित कहीं शुद्ध। ये सोमनाथ आचार्य रहे हैं, ये भी रीतिकाल से संबंध इनका रहा है। सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, रस कविता को अंग भूषण है भूषण सकल, गुण स्वरूप और रंग दूषण करे करूपता। ठीक है, काव्य लक्षण किसने दिया है? तो लगातार आप देख रहे हैं कि भूषण शब्द का प्रयोग यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है और उसी में से हमें ये चेक करके बताना है कि इसका आंसर क्या है। क्वेश्चन नौ का नम, जो सही आंसर है वो दिया गया है ऑप्शन सोमनाथ, भिखारी दास, चिंतामणि, कुलपति मिश्र। सही जवाब है भिखारी दास ने इसके बारे में ये लक्षण दिया हुआ है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि अंतःकरण की प्रवृत्तियों के चित्र का नाम कविता है, किसका कथन है? तो पंक्ति से ही पता चल रहा है कि ये आधुनिक काल के आलोचकों द्वारा दिया गया है। ऑप्शन बी उसी तरीके का है, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, नंदुलारी वाजपेयी, जयशंकर प्रसाद। तो इसका सही जवाब आप लोगों ने दे दिया कि महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा था अंतःकरण की प्रवृत्ति, अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है।
अगला प्रश्न है जो कि देखते ही, पंक्ति को देखते ही आप लोग तुरंत बता देंगे। हालांकि हमने खास निबंधों की चर्चा करते हुए इन पंक्तियों के बारे में बातचीत कर लिया है। ऑप्शन दिया, प्रश्न दिया गया, जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की यह मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। किसका कथन है? तो एकदम से आप अगर सपने में भी रहेंगे तो तुरंत बोल देंगे कि ये तो रामचंद्र शुक्ल का लग रहा है। आप लोगों ने भी वही काम किया। सही जवाब है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न है, हृदय की मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। इस साधना को हम भावयोग कहते हैं और कर्मयोग और ज्ञान योग के समकक्ष मानते हैं। एक पहले के प्रैक्टिस सेट में हमने काफ़ी गंभीरता से इस निबंध पर चर्चा किया था। उम्मीद है कि आप लोगों को याद आ गया होगा। जो बच्चे लगातार जुड़े हुए हैं वो बिल्कुल मेरी बातों से सहमत होंगे। जो बच्चे नए जुड़े हुए हैं और पहली बार इस चैनल से जुड़े हैं उनको थोड़ा सा यहाँ पर गैपिंग लग रहा होगा कि मैं कब की बात कर रहा हूँ। सही जवाब है इसका आचार्य रामचंद्र शुक्ल। देखेंगे कई बार परीक्षाओं में इतने बड़े कोटेशन को कई बार तोड़ कर पूछ लिया जाता है। मैंने इसलिए पूरा उठाया है कि आगे की भी एक जो एक वाक्य इसको आप समझ जाए कि कविता जिसको कहते हैं, इस साधना को हम भाव योग, कर्म योग और ज्ञान योग, तीन योग की यहाँ पर चर्चा की जा रही है। तो इस तरीके से अगर आपका कहीं भी प्रश्न आए तो तुरंत आपको पता चल जाए कि ये तो रामचंद्र शुक्ल का है। ठीक है, कई बच्चों ने बताया कि कविता क्या है, निबंध से लिया गया है, बिल्कुल वो सही है। अगला प्रश्न है, कविता ही मनुष्य के हृदय को स्वार्थ संबंधों के संकुचित मंडल से ऊपर उठाकर लोक सामान्य भावभूमि पर ले जाती है, जहां जगत की नाना गतियों के मार्मिक स्वरूप का साक्षात्कार और शुद्ध अनुभूतियों का संचार होता है। किसका कथन है? तो जैसे ही मैं इस प्रश्न को पूरा पढ़ रहा था, आप लोगों के दिमाग में तुरंत छपना शुरू हो गया था कि रामचंद्र शुक्ल का है। बिल्कुल सही जवाब है इसका। अगला प्रश्न है, काव्य तो प्रकृत मानव अनुभूतियों का नैसर्गिक कल्पना सहारे ऐसा सौंदर्यमय चित्रण है जो मनुष्य मात्र में स्वभावतः अनुरूप भावोच्छ्वास और सौंदर्य संवेदन उत्पन्न करता है। इसी सौंदर्य संवेदन को भारतीय पारिभाषिक शब्दावली में रस कहते हैं। आपने देखा कि रस की परिभाषा को बताने के लिए इतना लंबा चौड़ा यहाँ पर यह कथन दिया गया है। पूछा जा रहा है कि किसका कथन है। ऑप्शन दिया गया महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, नंदुलारे वाजपेयी, जयशंकर प्रसाद। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर कि नंदुलारे वाजपेयी ने इस कथन को कहा है। ठीक है, अगला प्रश्न है जो कि कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, काव्य आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति है, किसका कथन है? ऑप्शन दिया गया है महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, नंदुलारे वाजपेयी, जयशंकर प्रसाद। तो ये प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है और आगामी परीक्षाओं में भी आने की पूरी संभावना है। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है।
अगला प्रश्न है, कविता कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है और वह चित्रण इतना ठीक है कि उससे वैसी ही भावनाएं किसी दूसरे के हृदय में आविर्भूत होती हैं, किसका कथन है? ऑप्शन दिया गया है महादेवी वर्मा, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, नंद दुलारे वाजपेयी। तो इसका जो सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन ए, इसका सही जवाब है महादेवी वर्मा। ठीक है, अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, किसका कथन है? आप देखेंगे UP GIC, GDC, UP higher education, प्रवक्ता, टीजीटी, पीजीटी सब में ये क्वेश्चन आ चुका है और जिन लोगों ने प्रैक्टिस किया होगा तो तुरंत इसका सही जवाब बता देंगे। ऑप्शन दिया गया है रामचंद्र शुक्ल, नंददुलारे वाजपेयी, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत। तो इसका बिल्कुल सही जवाब है सुमित्रा नंदन पंत। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, रसात्मक शब्दार्थ ही काव्य है और उसकी छंदोमयी विशिष्ट विधा आधुनिक अर्थ में कविता है, किसका कथन है? रसात्मक शब्दार्थ ही काव्य है और उसकी छंदोमयी विशिष्ट विधा आधुनिक अर्थ में कविता है। ऑप्शन दिया गया है डॉक्टर नगेंद्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, नंददुलारे वाजपेयी। तो इसका जो सही जवाब है ए ऑप्शन है, डॉक्टर नगेंद्र ने इस बात को कहा है।